नमस्कार मित्रों, Hindikunj डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम बात करने चल रहे हैं मजबूरी कहानी की। मजबूरी कहानी मन्नू भंडारी जी द्वारा लिखित एक पारिवारिक कहानी है, जिसमें बूढ़ी अम्मा की अपने पोते बेटू के प्रति प्रेम को दिखाया गया है। कहानी के प्रारंभ में ही बूढ़ी अम्मा का लोरी गायन होता है, जो कि अपने पोते बेटू के लिए गा रही है। वह अपने घर में साफ सफाई कर रही है। उन्हें पैरों में दर्द भी है, लेकिन बेटे रामेश्वर और बहू तथा पोते बेटू के आगमन की खुशी में सारा दर्द वह भूल सी जाती है। उनका बेटा रामेश्वर बम्बई में काम करता है। बूढ़ी अम्मा को अपने बेटे की बचपन की यादें बातें याद आने लगती हैं कि वह लोरी सुने बिना सोता ही नहीं था। अब पोता बेटू भी ऐसा ही करता होगा। अम्मा कल्पनाओं में ही खोई रहती हैं कि तभी एक तांगा आकर अम्मा के घर के सामने रुकता है। अम्मा ने दौड़कर रामेश्वर की गोद से बच्चे को झपटकर ऐसे छीना कि जैसे किसी चोर उचक्के के हाथ से वे अपने बच्चे को छीन रही हों। बेटू को अम्मा ने सीने से लगा लिया। चाय पानी के बाद रामेश्वर ने बताया कि बहू को बच्चा होने वाला है, इसीलिए वह बेटू को अम्मा के पास ही छोड़कर चले जाएंगे। यह सुनकर अम्मा खुशी से फूली न समाई। उन्होंने नर्मदा तथा गांव वालों को भी खुशी खुशी यह समाचार सुना दिया। अब अम्मा बेटू के साथ दिन भर खेलने लगी। वे पूरा दिन दूध की शीशी साफ करती और समय समय पर बेटू को दूध पिलाती। उन्होंने घड़ी देखना भी सीख लिया। बीस दिन बाद जब बहू जब मायके जाने लगी तो बेटू ने ना तो जिद की और ना ही किसी प्रकार का रोया। जाते समय रामेश्वर ने माता पिता के लिए कपड़े बनवा दिए। बेटू इसी बीच गली के गंदे बच्चों के साथ खेलता और हर फेरी वाले से कुछ न कुछ खरीदता जरूर। दूसरे साल बहू माँ बेटू को देखकर परेशान हो गई। वह जिद बहुत करता था। अम्मा समझाती है कि बच्चे जिद करते हैं, बड़े होने पर सब ठीक हो जाएगा। रामेश्वर भी अपने बचपन में ऐसा ही था, लेकिन रमा यानी कि बहू बेटू को अपने साथ ले जाना चाहती है, लेकिन अम्मा के जिद के कारण वह नहीं ले जा पाई। दो साल हुआ। दो साल बाद रामेश्वर और अम्मा रमा अपने तीन साल के बेटे पप्पू के साथ घर आते हैं। पप्पू अंग्रेजी स्कूल में भर्ती होने के कारण अंग्रेजी की छोटी छोटी कविताएं बोलता था। वहीं बेटू गवारों की भांति रहता था और दिन भर गली के गंदे बच्चों के साथ खेला करता था। इसीलिए रामेश्वर जिद करके बेटू को लेकर और रमा के साथ मायके में चली गई।
रमा अपने मायके में बेटू को लेके गई, लेकिन वहां बेटू का रो रो कर बुरा हाल था, इसीलिए रमा बेटू को अम्मा के पास वापस कर गई। एक साल बाद फिर जब रमा वापस आई, लेकिन बेटू में कोई परिवर्तन न देखकर वह इस बार जिद करके उसे बंबई ले गई। अम्मा भी पैसे खर्च करके सिब्बू को साथ भेज दिया, यानी कि अगर वह रोए या किसी प्रकार का जिद करे तो सिब्बू वापस लेकर अम्मा के पास चला आए बेटू को। एक सप्ताह बाद सिब्बू वापस लौट आया बिना बेटू को साथ लिए, लेकिन बेटू नहीं आया। सिब्बू वापस आ गया। अब अम्मा की आशा ने अब अम्मा की आशा निराशा में बदल गई। उन्हें लगा कि बेटू अम्मा को भूल गया होगा, बेटू का मन लग गया होगा, वहां उसके बहुत सारे दोस्त होंगे। इसी खुशी में अम्मा ने सवा रुपए सिब्बू को देकर पेड़े मंगवाए और लोगों को बांटे। अब अम्मा खुश थी। तो यदि हम इस कहानी के उद्देश्य के बारे में बात करें तो हमें यह मालूम पड़ता है कि मन्नू भंडारी जी ने मजबूरी कहानी में बूढ़ी अम्मा के रूप में एक ऐसी दादी का अपने पोते बेटू के प्रति प्रेम और स्नेह को व्यक्त किया है और यह कहानी अत्यंत मार्मिक व हृदयस्पर्शी बन पड़ी है। कहानी में मजबूरी दिखाई गई है। बूढ़ी अम्मा अकेले रहती हैं, उनके पति हैं, लेकिन वह किसी प्रकार का संबंध अपनी पत्नी से या फिर पारिवारिक जीवन में नहीं रखते हैं। वे अपने बेटे, बहू और पोते बेटू से मिलने के लिए बेचैन कहानी की शुरुआत में रहती हैं। उनके घर आगमन पर बहू बेटे को अम्मा के पास ही रखने के लिए प्रस्ताव रखती है। इस पर अम्मा भी बहुत खुश हो जाती हैं, उनका जीवन बदल सा जाता है। लेकिन बेटू जिद्दू जिद्दी और गंदे बच्चों के साथ दोस्ती रखता है। बिगड़ते बच्चे को देखकर बेटू को बहू अपने साथ मायके ले जाती है, लेकिन अपनी दादी के लिए रो रो कर बेटू का बुरा हाल हो जाता है। इसीलिए रमा यानी कि बहू बेटू को वापस दादी के पास छोड़ जाती है। तीन साल बाद रमा के छोटे बेटे पप्पू और बेटू में बहुत अंतर आ जाता है। बे, बेटू का भविष्य न बिगड़े इसीलिए रमा अपने साथ बेटू को लेकर बम्बई चली जाती है। पीछे पीछे अम्मा जी ने सिब्बू को बम्बई भेजती, यदि रोए या किसी प्रकार का जिद करे तो सिब्बू वापस लेके अम्मा के जी के पास चला आए। इस बार बेटू का मन बम्बई में लग जाता है, वह रोता नहीं। इधर बूढ़ी अम्मा का जीवन फिर से एकाकी हो जाता है। अम्मा के अकेलेपन, उनके मन की व्यथा तथा बच्चों के माँ बाप के प्रति कर्तव्य को दिखाना लेखिका का उद्देश्य रहा है। अम्मा के मन का अंतर्द्वंद व उनके एकाकीपन की मार्मिकता बहुत ही हृदयस्पर्शी बन पड़ी है। अगर हम इस कहानी की शीर्षक की बात करें तो कहानी का शीर्षक मजबूरी बहुत ही सार्थक व उचित बन पड़ा है। पूरी कहानी में दादी माँ का एकाकीपन आरंभ से लेकर अंत तक दर्शाया गया है।
अब बीच में बेटू और बहू और पोते के आ जाने पर उनका एकाकीपन दूर होता है, लेकिन थोड़े समय के लिए। रमा यानी कि उनकी बहू की दूसरी संतान होने के कारण बेटू को, को कुछ समय के लिए दादी के पास छोड़कर चली जाती है। इस कारण अम्मा के जीवन के में खुशी सी आ जाती है। वह अपना बुढ़ापा भूल जाती हैं, लेकिन उनके लाड प्यार ने बेटू को पूरी तरह से बिगाड़ दिया है। वह सारा दिन खाता रहता है, गंदे बच्चों के साथ खेला करता है और हर फेरी वालों से कुछ न कुछ लिया करता है। रमा अपने बेटे बेटू के भविष्य की चिंता करती है, इसीलिए वह बेटू को लेकर चली जाती है। वहाँ बम्बई में बेटू का मन भी लग जाता है। इसी कारण अम्मा सबसे ऊपर ऊपर तो खुशी व्यक्त करती हैं, पर भीतर ही भीतर वह बहुत दुखी होती हैं अपने पोते के, के जाने के कारण। लेखिका ने इसीलिए दादी माँ के माध्यम से नारी के एकाकीपन का चित्रण किया है। अतः लेखिका के उद्देश्य को दर्शाने के लिए मजबूरी शीर्षक सार्थक व सफल है और मजबूरी के कारण ही हर पात्र में परिवर्तन दिखाई पड़ता है। ना तो गलती दादी दादी माँ की है, ना बेटू की है, ना रमा यानी बहू की है। सब अपने अपने कार्यों के कारण बंधे हुए हैं। रामेश्वर जो कि उनका बेटा है, बम्बई में नौकरी करता है और उनकी बहू रमा जो कि अपने बेटे, बड़े बेटे बेटू का जीवन को ठीक करना चाहती है, अच्छा करना चाहती है। जबकि दादी माँ जो है वो अपने पोते बेटू को बहुत प्यार करती है, वो अपने से नहीं दूर नहीं कर सकती। तो हर पात्रों में कोई ना कोई मजबूरी है। तो जीवन को बेहतर बनाने के लिए बेटू का बम्बई जाना ही सबसे उचित और बेहतर है। तो इस तरह लेखिका ने अपनी बात पाठकों तक पहुंचाई है और इसमें सफलता भी प्राप्त की है। धन्यवाद।